वासायाम विद्यमाना या मासायाम जीवितस्य रक्तपित्ती क्षयी काशी किमर्थम वसीयति। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अवनीश उपाध्याय। ये मैंने कोई स्वस्थ वाचन नहीं किया है, ये आयुर्वेद के विद्वान आचार्य चक्रदत्त द्वारा वासा के संदर्भ में कहा गया एक श्लोक है। वासा जिसे आप लोग जानते हैं, आम भाषा में अडूसा कहते हैं, आयुर्वेद में इसे आरुसक, वासक, वृष आदि नामों से जाना जाता है। आज से 25-30 साल पहले यह सर्वत्र दिखाई देने वाला झाड़ियों के रूप में पौधा था, लेकिन आज दुर्भाग्य है कि ये सर्वत्र उपलब्ध होने वाला पौधा भी अब बहुत कम दिखाई देता है। तो आज हम इस आयुर्वेद की महान औषधि, जिसके बारे में आचार्य चक्रदत्त ने कहा है कि अगर इस पृथ्वी पर वासा मौजूद है और हर व्यक्ति के अंदर जीने की आशा मौजूद है, तो इस धरती पर रक्तपित्त, क्षय, कास जैसी बीमारियां क्यों हैं? ये बीमारियां तभी हैं जब हम अपनी दिव्य जड़ी बूटियों के औषधीय ज्ञान के बारे में नहीं जानते हैं। तो आइए आज जानते हैं अपनी इसी दिव्य औषधि अडूसा के बारे में, जिसे सर्वत्र हम बचा सकते हैं, उसका संरक्षण कर सकते हैं और इसके साथ प्रकृति संरक्षण में बहुत सहयोग कर सकते हैं। तो अभी आप सभी लोगों से अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया है। और आइए जानते हैं अब हम अपने दिव्य औषधि अडूसा के बारे में। हमें आज भी याद है जब बचपन में हमें खाली समय मिलता था तो अपने बगीचों की तरफ भागते थे और वहाँ अड़ूसे की झाड़ियों पर बैठी हुई तितलियों को पकड़ने का जो आनंद मिलता था, वो अब वैसा सुकून बच्चों को नहीं मिलता है। और उन्हीं फूलों के डंठलियों को हम तोड़कर चूसते थे, उससे जो मिठास मिलती थी उसका आनंद अब शायद बच्चों को नहीं मिलता है।
खैर छोड़िए इस बात को, ये तो हमारी ज़िम्मेदारी है कि हमने जो प्रकृति के बीच में रह के आनंद लिया था, वो आनंद अपने बच्चों को कैसे दे सकते हैं, जिससे जो आज पढ़ाई का बोझ है, तमाम प्रकार की चिंताएँ हैं, बच्चों में दिखाई पड़ रही हैं, उन बच्चों को स्ट्रेस फ्री हम उन्हें प्रकृति के बीच में, जैसा हमने प्रकृति को अनुभव किया है, उसका एहसास दिलाकर हम बहुत सारी बीमारियों से अपने बच्चों के सर्वांगीण विकास में मदद कर सकते हैं। अब हम आ जाते हैं पुनः अड़ूसे पर, अड़ूसे के गुणधर्म पर। आयुर्वेद में अड़ूसे को आटरुसक, सिंघास, वृष आदि नामों से जाना जाता है। या एक समय पहले सर्वत्र उपलब्ध पौधा था। आयुर्वेद में वासा या वासक का वर्णन कई रूपों में मिलता है। मुख्य रूप से इसे चार प्रकार से इसका वर्णन मिलता है, चार वनस्पतियों के रूप में वर्णन मिलता है। पहला है श्वेत वासा, जिसको हम सामान्य रूप से औषधि के रूप में प्रयोग करते हैं तमाम प्रोडक्ट्स में। उसका वैज्ञानिक नाम या बॉटनिकल नेम है एडाटोडा जिलेनिका या एडाटोडा वेसिका। दूसरा जो प्रकार बताया गया है वो रक्तवासा है, जिसका वैज्ञानिक नाम है Graptophyllum pictum. तीसरा प्रकार है कृष्णवासा, काला वासा, जिसको जस्टिसिया ग्रैंडरियूसा बोलते हैं। और जो चौथा प्रकार है वो क्षुद्रवासा है, जिसको एडेटोडा बेडोइमी जिसका बॉटनिकल नेम है। इस प्रकार से चार प्रकार की वासा या वासक का वर्णन किया गया है आयुर्वेद के ग्रंथों में। लेकिन मुख्य रूप से जिसको या जिसकी महिमा आचार्य चक्रधर ने की है, हम यहाँ उस वासा की बात करेंगे। आयुर्वेद में उस वासा का जो गुण बताया गया है, सर्वप्रथम उसका रस जो बताया गया है वो है तिक्त, कटु और कसाय, यानी टेस्ट में वो थोड़ा तिक्त होता है, कटु होता है और कसैला होता है। इसका वीर्य शीत होता है, यानी तासीर इसकी ठंडी होती है, और इसका विपाक कटु होता है, आफ्टर टेस्ट जिसे बोलते हैं, वो थोड़ा कड़वा होता है। दोष हर की बात करें, शरीर के तीनों दोषों में किस पर इसका प्रभाव होता है, तो ये कफ और पित्त को हरने वाला है और वात वर्धक यानी वात दोष को बढ़ाने वाला बताया गया है। प्रधान रूप से इसके एक्शंस की बात करें, किन संस्थानों पर इसकी प्रमुख रूप से क्रिया होती है, तो जैसा कि आचार्य चक्रधर ने अपने श्लोक में कहा है, रक्त पित्त क्षय काशी, इसका मतलब क्षय और काश श्वसन संस्थान से जुड़े हुए विकार हैं या रोग हैं, डिजीज हैं। तो श्वसन संस्थान के विकारों में महत्वपूर्ण रूप से इसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही रक्त पित्त, आयुर्वेद में रक्त पित्त बहुत सी श्रेणियों में वर्णित किया गया है। रक्त यानी ब्लड से संबंधित जितने भी विकार होते हैं, उन विकारों में अडूसा का प्रयोग अत्यंत लाभकारी होता है। अडूसा एकेंथेसी फैमिली का पौधा होता है। इसके कॉमन नेम्स की बात करें, यानी सामान्य नाम जो सामान्य रूप से पुकारे जाते हैं, संस्कृत में इसे वासक, वासिका, वासा, सिंहास्य, भिषक माता, सिंगिका, वाजिदंता, आटरुसक, अटरुस, ब्रिस, ताम्र, सिंहपर्ण और वैद्य माता के नाम से जाना जाता है। अपनी मातृभाषा की बात करें, हिंदी में इसे अडूसा, अड़ुस, अरुस, बाकस, बिरसोटा, रूसा और अरुसा के नाम से जाना जाता है। अपने देवभूमि उत्तराखंड में इसे वासिक या वसिंगा के नाम से पहचाना जाता है। अन्य भाषाओं में जैसे उर्दू में इसे अरूसा कहा जाता है, उड़िया में बारसोगो, इसी प्रकार अन्य भाषाओं में अड़ूसा बहुत महत्वपूर्ण औषधि है जिसका औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। ऐसा एक झाड़ी नुमा पौधा है। इसकी पत्तियां लेंस शेप की होती हैं, 10 से 15 सेंटीमीटर लंबी, और इसके जो पत्तियां होती हैं वो अपोजिट, अपोजिट साइड में अरेंज होती हैं और इनके किनारे बहुत स्मूथ होते हैं, पतले होते हैं।
इसका फूल सिंह के आकार का और सफ़ेद रंग का होता है, जिस पर बहुत ही सुंदर बैंगनी या मेजेंटा कलर की धारियाँ होती हैं। और शायद आपने देखा हो, इसका फल जो होता है वो गदा जैसा होता है, गदा के आकार में होता है, जिसमें चार बीज पाए जाते हैं। अब आयुर्वेद में वर्णित अडूसा के चिकित्सीय लाभों और अपने स्वानुभूत प्रयोगों की बात करेंगे। वासा का प्रयोग सामान्य रूप से हम सभी प्रकार के कास और श्वास से संबंधित बीमारियों में करते हैं। इसके साथ में जितनी भी सामान्य रूप से हम रक्त संबंधित बीमारियां होती हैं उनमें भी वासा और वासा के योगों का प्रयोग करते हैं। इसका फूल जो पुष्प होता है वो तिक्त होता है, शीतल यानी शीतवीर्य होता है, आक्षेप शामक और ज्वर को दूर करने वाला होता है, कन्वल्जेंस को भी ये दूर करता है। और वासा का फूल और इसका जड़ और इसकी पत्तियां तीनों बहुत अच्छी कफ निसारक होती हैं। श्लेष्म को, स्पूटम को बाहर करने वाली, उसको ढीला करके बाहर करती हैं। इसको आधुनिक विज्ञान की भाषा में हम एक्सपेक्टोरेंट कहते हैं। और सामान्यतः बहुत सारी कफ से रिलेटेड बीमारियों में दो प्रकार की औषधियों का प्रयोग किया जाता है। एंटीटसिव जो सूखी खांसी में प्रयोग होता है, जो खांसी को दबाने का काम करता है, और एक्सपेक्टोरेंट औषधियाँ वो होती हैं जो कफ को, स्पूटम को बाहर निकालकर खांसी से आराम देती हैं। इसके साथ में यह वूपिंग कफ, जो कुकुर खांसी जिसे हम बोलते हैं, उसकी प्रारंभिक अवस्था में भी बहुत ही लाभदायक होता है। सामान्य रूप से या रक्त शोधक यानी रक्त का शोधन करने वाला ब्लड प्यूरिफायर, रक्त स्तंभक, रक्त को जमाने वाला, स्तंभन करने वाला, कहीं भी कटा फटा या रक्त से रक्त निकलने वाली जो भी बीमारियां होती हैं उनमें यह कार्य करता है। यह कृमिघ्न भी होता है, इंटेस्टाइनल वर्म्स में या उदर कृमि में यह बहुत अच्छा कार्य करता है। यह मूत्रल होता है, डायूरेटिक, यानी पेशाब को अगर किसी को मूत्रकृच्छ आदि को आदि की बीमारी है तो यह समस्या है उसको दूर करता है।
जीर्ण कास्क में, यक्ष्मा में, क्रॉनिक कफ में हो गया, ट्यूबरकुलोसिस में, अस्थमा में ये बहुत अच्छा लाभ करता है। इसके साथ ही प्रतिश्याय, जिसे हम राइनाइटिस बोलते हैं, एक्यूट राइनाइटिस और क्रॉनिक राइनाइटिस। क्रॉनिक राइनाइटिस जो सामान्य रूप से ये बहुत प्रचलन में बीमारी है और बहुत लोग इससे परेशान रहते हैं, जिसे हम पीनस भी कहते हैं। पीनस में बहुत ही अच्छा प्रयोग होता है इसका, अच्छा लाभ लगातार सेवन से पीनस जैसे रोग को भी दूर किया जा सकता है। साथ ही यह बहुत अच्छा कीड़ों को भी दूर करने का साधन होता है। अगर हम ऊनी कपड़ों में इसके सूखे पत्ते को बांध कर रखते हैं तो ऊनी कपड़ों में कीड़े भी नहीं लगते। जैसा कि मैंने बताया, यह सभी प्रकार के रक्त पित्त में, रक्त से संबंधित बीमारियों में, चाहे वो नक्सीर हो, नाक से खून आना, इपिस्टैक्सिस, रक्त स्ठीवन हो, रक्त बमन हो, खून उल्टी में खून आना, उसमें इसके फूलों का और पत्तों का जूस यानी स्वरस इसका मधु के साथ, शहद के साथ देने से बहुत अच्छा लाभ करता है। इसके सूखे पत्तों और धतूरे के पत्तों को या दोनों एक साथ या अलग-अलग मिलाकर इसको धूम पान करने से इसका आयुर्वेद में धूमपान को भी एक चिकित्सा के रूप में बताया है, गया है। तो इसकी धूमपान करने से श्वास के वेग को, एस्थमिक, एस्थमिक अटैक को, अस्थमा के अटैक को या दूर करता है। आधुनिक वैज्ञानिक शोधों में अडूसा को यानी एडाटोडा वेसिका को बहुत अच्छा एंटी इन्फ्लामेटरी यानी कि इन्फ्लामेशन को दूर करने वाला, बहुत अच्छा एंटी माइक्रोबियल, किसी भी प्रकार के चाहे माइक्रोब्स हो उनको दूर करने वाला, एंटी अल्सर एक्टिविटी वाला, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी वाला और साइटोटॉक्सिक प्रॉपर्टी वाला होता है। यह आप बहुत सारे पबमेड इंडेक्स्ड जर्नल्स में आपको मिल सकता है। इन चिकित्सीय लाभों को साइंटिफिकली इस्टेब्लिश किया जा चुका है।
इसके साथ ही अडूसा वासा सभी श्वास प्रणालियों को, श्वास नलिका को विस्तृत करने का काम करता है, उसको फैलाने का काम करता है। इसीलिए ये सभी प्रकार के श्वास बीमारियों में, अस्थमा में लाभ करता है। इसी के साथ ये रक्त वाहिनियों को, ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, यानी संकुचित करता है। उसी संकोचन की क्रिया के कारण ये सभी प्रकार के रक्त स्राव को बंद करता है। इसीलिए रक्तार्श में, यानी ब्लडी पाइल्स में, रक्तातिसार में, ब्लडी डायरिया में, अत्यार्तों में, मेट्रोरेजिया में बहुत अच्छा प्रयोग होता है इसका। इसके फूलों का प्रयोग हम गुलकंद बनाने में भी कर सकते हैं, जैसे गुलाब की पंखुड़ियों का गुलकंद बता बनाते हैं, उसी प्रकार इसकी इसके फूलों का भी गुलकंद बना सकते हैं। ये बहुत अच्छा मूत्रल होता है, डायूरेटिक, और शीत वीर्य होने के कारण ज्वर को भी शांत करने वाला होता है। इसके साथ ही सभी प्रकार के रक्त संबंधित बीमारियों को भी दूर करता है। इसके जो मुख्य योग होते हैं, जो सामान्य रूप से हम अपने चिकित्सालयों में यूज करते हैं, उसमें वासारिष्ट है, वासा का अरिष्ट है जो लिक्विड फॉर्म में होता है। इसके साथ में वासावलेह है, वासा का अवलेह है, जैसे च्यवनप्राश आता है उसी प्रकार से वासा का अवलेह होता है। च्यवनप्राश भी एक अवलेह है। वासा हरितकी अवलेह है, वासा घृत है, वासा कुष्मांड और वासा पुष्पखंड आदि हम प्रयोगों से इसको यूज करते हैं और अपने सभी रोगियों को देते हैं। सामान्यतः हम चिकित्सालयों में इसका प्रयोग करते हैं। तो ये हमने अडूसा के बारे में काफ़ी जाना है और यदि आप लोगों को ये पसंद आया हो वीडियो तो निवेदन है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को और लोगों को भी शेयर करें, जिससे सभी लोग अपने इस सर्वसुलभ लेकिन अभी हम लोग शायद इसे भूल चुके हैं, तो हमारी उस प्रकार की औषधियों को हम किस प्रकार से दोबारा रिकॉल कर सकते हैं, उसका पुनर्बोधन हम कैसे कर सकते हैं। जो हमारी नानी दादी माता आदि इसको बचपन में प्रयोग करती थी, हमें याद है अभी भी। बहुत सारी पत्तियों को, सेउंड हो गया, तुलसी हो गया, वासा, इन सबको हमें सामान्य बीमारियों में इन्हीं से हमारी चिकित्सा की जाती थी। भले ही पिताजी एलोपैथ चिकित्सा से जुड़े हुए थे, लेकिन उनका भी आयुर्वेद के प्रति आस्था थी और आयुर्वेद के क्षेत्र में काफ़ी ज्ञान भी था उन्हें और उन्होंने बहुत सारे शोध भी किए हैं। और हमारे प्राचीन ग्रंथों में जो वर्णित आयुर्वेद के विज्ञान हैं, जीवन की उत्पत्ति से लेकर समस्त चिकित्सा विज्ञान पर शोध भी किया है। उसको प्रकाशित अभी नहीं कर करवा पाए हैं, उसके प्रकाशन की भी योजना है, तो मैं उसे आगे उस पर भी कार्य करूँगा। तो अब आगे मिलेंगे आप लोगों से पुनः अगली वीडियो में। धन्यवाद।